Human excretory system. Metabolic waste को शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया को हम उत्सर्जन या एक्सक्रीशन कहते हैं। मेटाबॉलिक नाइट्रोजन वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने की विधि के आधार पर हम जीवों को तीन समूहों में बांट सकते हैं। पहला हमारा होता है अमीनोटेलिक, मतलब ऐसे प्राणी जो मेटाबॉलिक वेस्ट को अमोनिया के रूप में उत्सर्जन करते हैं उन्हें हम अमीनोटेलिक कहते हैं। इसमें जल की अधिक आवश्यकता होती है, जैसे प्रोटोजोआ हो गया, पोरीफेरा हो गया, एनालिडा हो गया, एक्वाटिक आर्थ्रोपोडा हो गया, मोलस्का हो गया एंड एक्वाटिक फिश हो गए। सेकेंड हमारा है यूरियोटेलिक, मतलब ऐसे प्राणी जो मेटाबॉलिक वेस्ट को यूरिया के रूप में उत्सर्जन करते हैं उन्हें हम यूरियोटेलिक कहते हैं, जैसे एम्फीबिया एंड मैमल्स। और थर्ड हमारे हैं यूरिकोटेलिक, मतलब कि ऐसे प्राणी जो मेटाबॉलिक वेस्ट को यूरिक एसिड के रूप में उत्सर्जन करते हैं उन्हें हम यूरिकोटेलिक कहते हैं, जैसे insect, reptile, lizard, frog and crocodile. मनुष्य के मुख्य उत्सर्जी अंगों में आता हमारा skin, lungs, large intestine, liver और Kidney है। liver जो होता है वो मेटाबॉलिक नाइट्रोजन वेस्ट अमोनिया को जो है यूरिया में बदल देता है, क्योंकि अमोनिया जो है यूरिया के कंपैरिजन में ज़्यादा हानिकारक होता है और इसी यूरिया को Kidney जो है वो शरीर के बाहर निकाल देती है। Kidney वृक्क या गुर्दा। Kidney भूरे रंग के सेम के बीज की आकृति का होता है। इसके बाहरी झिल्ली को हम पेरिटोनियम कहते हैं। Kidney मनुष्य के मुख्य उत्सर्जी अंग है या उदर गुहा के रेट्रोपेरिटोनियम में स्थित होता है। इसका भार लगभग 120 से 170 ग्राम तक होता है। Abdominal cavity के आंतरिक पृष्ठीय सतह पर यह स्थित होता है। Right side में liver होने के कारण जो हमारा Right Kidney होता है वो Left Kidney की तुलना में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्थित होता है। Kidney हमारे ब्लड में उपस्थित मेटाबॉलिक वेस्ट को रिमूव करता रहता है। Kidney के हाइलम का जो एरिया होता है, हम अगर इंटरनल सेक्शन देखें तो Kidney के जो हाइलम का एरिया होता है जहां से यूरेटर, ब्लड वेसल्स और नर्व्स जो है वो Kidney के अंदर प्रवेश करते हैं। हाइलम के भीतर एक फनल के आकार का स्थान होता है जिसे हम रेनल पेल्विस कहते हैं और रेनल पेल्विस एक प्रोजेक्शन बनाता है जिसे हम काइलेक्स कहते हैं। Kidney के अंदर दो क्षेत्र होते हैं, बाहरी भाग को कॉर्टेक्स कहते हैं तथा भीतरी भाग को हम मेडुला कहते हैं। पेल्विस के एक सक्रिय वाहिनी निकलती है जिसे हम यूरेटर या मूत्रवाहिनी कहते हैं।
यूरेटर या मूत्रवाहिनी जो होती है दोनों Kidney से होता हुआ यूरिनरी ब्लैडर में जाके खुलता है। मेटाबॉलिक वेस्ट जो है यूरेटर की सहायता से ब्लैडर में एकत्रित होते रहते हैं और यूरिन जो होता है उसका रंग पीला हीमोग्लोबिन के डिकम्पोजिशन से प्राप्त यूरोक्रोम नामक पिगमेंट के कारण होता है। इसका पीएच मान लगभग सिक्स होता है। यूरिन जो होता है यूरेथ्रा यानी कि मूत्र मार्ग से होता हुआ बाहर निकल जाता है। प्रत्येक Kidney में लगभग 10 लाख नेफ्रॉन्स होते हैं जो Kidney की क्रियात्मक या फंक्शनल यूनिट होते हैं। नेफ्रॉन्स जो होता है प्रत्येक नेफ्रॉन के दो भाग होते हैं, पहला ग्लैमुलरस और दूसरा हमारा रेनल ट्यूब्यूल यानी कि वृक्क नलिका। ग्लैमुलरस जो होता है वह एफरेंट आर्टियोल यानी कि अपवाही धमनियों द्वारा निर्मित कोशिकाओं का एक गुच्छा होता है, जबकि रेनल ट्यूब्यूल जो होता है एक दोहरी दीवार वाली कप जैसी संरचना होता है जिसे हम वोमेन कैप्सूल कहते हैं, जो ग्लैमुलरस को घेर के रखता है। वोमेन कैप्सूल और ग्लैमुलरस को हम मालपीघियन बॉडी या रेनल कैप्सूल कहते हैं। एफरेंट आर्टियोल जो है आगे जाकर एक कुंडलित नेटवर्क बना लेता है जिसे हम प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स यानी कि पीसीटी कहते हैं। पीसीटी जो है वो लगभग पचासी परसेंट वाटर और सल्यूट को जो है वो पुनः अवशोषित कर लेता है और यह और आगे जाने पर एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बनाता है जिसे हम लूप ऑफ हेनले कहते हैं, जिसमें एक अवरोही और एक आरोही अंग होता है। लूप ऑफ हेनले जो होता है वो पीसीटी को डीसीटी से जोड़ता है। यह भाग मेडुला में पाया जाता है। जैसा कि फिगर में आप देख रहे हैं, ऊपर की तरफ कॉर्टेक्स और नीचे की तरफ मेडुला है और इसी मेडुला के अंदर जो है वो हमारा लूप ऑफ हेनले पाया जाता है। आरोही अंग यानी कि एसेंडिंग लिम्स जो होता है आगे चलकर एक अत्यधिक कुंडलित ट्यूबुलर क्षेत्र के रूप में परिवर्तित हो जाता है जिसे हम दूरस्थ घुमावदार नलिका यानी कि डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल डीसीटी कहते हैं। डीसीटी में जो है प्रिंसिपल सेल्स पाए जाते हैं जिसे ADH anti diuretic hormones water को रीअब्जॉर्ब करने के लिए रेगुलेट करता है। कई नेफ्रॉन के डीसीटी एक सीधे ट्यूब्यूल में खुलते हैं जिसे कलेक्टिंग डक्ट्स हम कहते हैं। मालपीघियन कार्पसेल्स, पीसीटी और डीसीटी तथा नेफ्रॉन जो होता है वो कॉर्टेक्स के एरिया में होते हैं। यूरिन फॉर्मेशन, मूत्र निर्माण में पहला स्टेप रक्त का निस्पंदन होता है जो ग्लैमुलरस द्वारा किया जाता है और इसे हम ग्लैमुलर निस्पंदन या ग्लैमुलर फिल्ट्रेशन कहते हैं।
प्रोटीन को छोड़कर प्लाज्मा के सभी घटक वोमेन कैप्सूल में के लूमन में चले जाते हैं, इसीलिए इसे अल्ट्रा निस्पंदन या अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रक्रिया कहते हैं। गुर्दे द्वारा निर्मित प्रति मिनट बनने वाले निस्पंदन की मात्रा को हम ग्लोमेरुलर निस्पंदन दर या G F R glomerular filtration rate कहते हैं। एक स्वस्थ व्यक्ति में जी एफ आर लगभग 125 मिलीलीटर प्रति मिनट यानी कि 180 लीटर प्रतिदिन होता है। मैक्यूरेशन। नेफ्रॉन द्वारा निर्मित मूत्र अंततः मूत्राशय यानी कि यूरिनरी ब्लैडर में चला जाता है, जहां इसे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम द्वारा स्वैच्छिक संकेत दिए जाने तक संग्रहित किया जाता है। यह संकेत मूत्राशय के खिंचाव से शुरू होता है और जैसे ही यह पेशाब से भर जाता है वो सीएनएस को संकेत भेजते हैं और मूत्राशय की मांसपेशियों में संकुचन आरंभ हो जाता है, यूरिन जो है वो बाहर निकल जाता है। Disorders of the excretory system. Uraemia, गुर्दे की खराबी से रक्त में यूरिया का संचय होने, होने लगता है, जिसे हम यूरेमिया कहते हैं। ऐसे रोगियों में होमियोडायलिसिस नामक प्रक्रिया के द्वारा यूरिया को हटाया जा सकता है। दूसरा होता है गुर्दे की पथरी या रेनल कैलकुलाई। ऑक्सीलेट का जो है वो क्रिस्टलाइजेशन हो जाता है किडनी के अंदर, उसे हम क्या कहते हैं, गुर्दे की पथरी कहते हैं। ग्लैमुलर नेफ्रोसाइटिस, किडनी के ग्लैमुलर में जो सूजन होता है, इन्फ्लामेशन होता है, उसको हम ग्लैमुलर नेफ्रोसाइटिस कहते हैं। Thank you to watching this video.